सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम kidney stone, जिसे हम renal calculi तथा पथरी भी कहते हैं, इस समय होने वाले दर्द को ठीक करने के लिए जो इंजेक्शन प्रयोग लाए जाते हैं उनके बारे में जानेंगे। हम जानेंगे कि पथरी के दर्द को ठीक करने के लिए कौन-कौन से इंजेक्शन प्रयोग लाए जाते हैं, पहले किस इंजेक्शन को लिया जाता है, उससे ठीक नहीं हो तो बाद में कौन सा इंजेक्शन दिया जाता है। साथ ही इसके अलावा एक बोनस जानकारी भी मैं इस वीडियो में दूंगा, इसलिए वीडियो को अंत तक देखें जिससे कि पूरी जानकारी आपको इसके बारे में मिल सके। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। व्यक्ति को पथरी के दर्द में कौन सा इंजेक्शन लगाना है उससे पहले एक समस्या आती है कि व्यक्ति को जो पेट दर्द होता है तो कैसे पहचाने कि ये पथरी का ही दर्द है या कोई सामान्य पेट, पेट दर्द है। तो इस समय यदि व्यक्ति के पास में कोई सोनोग्राफी है तो उसको देखकर हम पता लगा सकते हैं कि उसको kidney stone की समस्या है, कोई पथरी है, तो उसके अनुसार उसको इंजेक्शन दिया जाता है। लेकिन यदि किसी व्यक्ति के पास सोनोग्राफी नहीं है तो कैसे पहचाने? तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति के पेट दर्द को एक विशेष तरह से पहचाना जाता है। जैसे जब भी kidney stone का दर्द होगा तो उस समय व्यक्ति को या तो लेफ्ट साइड में या राइट साइड में, दोनों में से एक साइड में दर्द होगा। और यह दर्द जिस रीजन में आगे रहता है वो है बेल्ट बांधने का रीजन, जहाँ पे हम बेल्ट बांधते पेंट बांधते हैं, उस रीजन में लेफ्ट साइड में दर्द होगा। और यह दर्द लेफ्ट साइड में जहाँ पे आगे हो रहा है उसी साइड में पीछे की तरफ भी होगा, जिस तरह से आप स्क्रीन में पिक्चर देख पा रहे हैं। और यह दर्द कई बार आगे से पीछे की तरफ भी कवर किया जाता है। और कई बार यह दर्द ऐसा भी देखा गया लेफ्ट और राइट दोनों ही साइड में जब ज़्यादा kidney stone उससे हो तो दोनों साइड में भी हो सकता है। और इस दर्द का बहुत ज़्यादा होने पर व्यक्ति को नोजिया जैसा लगता है, वोमिटिंग जैसा लगता है और कई बार उल्टी भी उसे हो जाती है। और यह दर्द जब व्यक्ति को होता है तो असहनीय दर्द होता है, तो अपने पाँव पेस्ट चेस्ट की तरफ करके, पेट की तरफ करके बैठ जाता है या चलने में भी असमर्थ हो जाता है। इस तरह का अगर दर्द होता है हम यह कह सकते हैं कि kidney stone का दर्द है। और जब व्यक्ति को सामान्य हल्का फुल्का सा kidney stone का दर्द होता है तो उस समय व्यक्ति को हल्का फुल्का पेट दर्द रहेगा, साथ ही पेशाब से संबंधित कोई समस्या रहेगी, जैसे रुक रुक कर पेशाब आना, पेशाब में जलन होना, पेशाब करते समय दर्द होना, तो इसे भी हम kidney stone का दर्द कह सकते हैं। यदि इस प्रकार के लक्षण आपने दिखाई दे रहे हैं तो हो सकता है आपको kidney stone का दर्द हो। अब अगर कोई पेशेंट है जिसको kidney stone की समस्या है, पथरी की प्रॉब्लम है और वो हॉस्पिटल में जाता है जिस समय उसको बहुत तेज दर्द होता है, तो डॉक्टर द्वारा कौन-कौन से इंजेक्शन लगाए जाते हैं उसको हम जान लेते हैं। हॉस्पिटल में सामान्यतः चार से पांच तरह के अलग-अलग इंजेक्शन डॉक्टर पेशेंट को लगाए जाते हैं। उसमें पहला इंजेक्शन है डाइक्लोफिनेक इंजेक्शन।
इस इंजेक्शन को आप और हम डायनापार इंजेक्शन के नाम से जानते हैं, जो इसकी पॉपुलर ब्रांड है। यह डायनापार इंजेक्शन डायनापार प्लेन तथा डायनापार एक्यू दो नाम से आते हैं। जो एक्वा होता है उसे हम I.V injection लगाते हैं और जो सामान्य होता है उसको आईएम लगाते हैं। इसलिए जब भी डायनापार इंजेक्शन या डाइक्लोफिनेक कोई भी इंजेक्शन लगाएं तो उस समय उसकी पहले वाइल एम्पूल को देख लें कि कोई रूट से इसको लगाना है, उस तरह से पेशेंट को लगाएं। यह डाइक्लोफिनेक एक N S A I D class की दवा है जिसे हम non steroidal anti inflammatory drug कहते हैं। इसका प्रयोग लगभग सभी प्रकार के दर्द को ठीक करने के लिए लिया जाता है, लेकिन सामान्यतः पेट दर्द में नहीं होता है। लेकिन जब kidney stone का दर्द होता है, पथरी का दर्द होता है, तो उस समय इसका प्रयोग लिया जाता है और पेशेंट को काफ़ी अच्छा फायदा मिलता है। जो दूसरा इंजेक्शन है वह है ट्रामाडोल इंजेक्शन। यह इंजेक्शन उस समय ज़्यादातर दिया जाता है जब व्यक्ति को डाइक्लोफिनेक से आराम नहीं होता है, तो ट्रामाडोल इंजेक्शन लगाया जाता है। यह ट्रामाडोल एक ओपियोइड एनाल्जेसिक इंजेक्शन है जो डाइक्लोफिनेक से ज़्यादा पावरफुल है और यह मॉडरेट टू सीवियर पेन, मतलब मध्यम स्तर से उच्च स्तर का जो दर्द है उसमें देखा गया है। और कई बार ऐसा देखा गया है कि जब व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है तो कुछ डॉक्टर शुरुआत में ही ट्रामाडोल लगा देते हैं। अगला इंजेक्शन है ड्रोटावेरिन इंजेक्शन। इसे हम ड्रोट इंजेक्शन के नाम से भी जानते हैं। यह एक एंटी स्पास्मोडिक ग्रुप की दवा है। हालांकि इसका प्रयोग मुख्य रूप से महिलाओं में मासिक धर्म चक्र में होने वाला जो पेट दर्द है, पीठ दर्द है, उसमें लिया जाता है, लेकिन एंटी स्पास्मोडिक प्रॉपर्टी रखता है तो इस कारण से इसका प्रयोग पथरी के दर्द में भी लिया जाता है और अच्छा असर इस मरीज को मिलता है। अगला इंजेक्शन काफ़ी पुराना और सस्ता इंजेक्शन है जिसे आपने कभी न कभी जोर से प्रयोग लिया होगा। वह इंजेक्शन है हायोसिन ब्यूटल ब्रोमाइड इंजेक्शन, जिसे हम बुस्कोपान इंजेक्शन के नाम से जानते हैं। यह इंजेक्शन एंटीकोलिनर्जिक दवा है जो कि स्मूथ मसल को रिलैक्स करने का कार्य करता है और ये एब्डोमिनल एरिया का जो दर्द होता है, जैसे पेट में दर्द, इंटेस्टाइन में दर्द, ब्लेडर में दर्द, यूरेटर में दर्द, इन सभी को ठीक करने के लिए बेहतरीन यूज लिया जाता है। और इसी स्मूथ मसल रिलैक्सेंट प्रॉपर्टी के कारण इसका प्रयोग पथरी के दर्द को ठीक करने के लिए भी लिया जाता है। और यह इंजेक्शन उन मरीजों में भी लगाया जाता है जिनको ड्रोटावरिन अच्छा असर नहीं बता रहा हो या ड्रोटावरिन से वो एलर्जी को कोई साइड इफेक्ट बता रहे हैं, तब भी यह जो hyoscine butyl bromide Buscopan injection है यह प्रयोग लिया जा सकता है। नेक्स्ट इंजेक्शन स्पास इंजेक्शन। यहाँ मैं इसको ब्रांड नेम से बता रहा हूँ क्योंकि यह अपने तरह का एक ही इंजेक्शन है और इसका प्रयोग डॉक्टर द्वारा काफ़ी लिया जाता है। इसका जो कॉम्पोजिशन है वह है डाइसाइक्लोमिन तथा डाइक्लोफिनेक। ये दोनों ही दवाएं इस इंजेक्शन में होती है, जिसमें डाइसाइक्लोमिन तो एंटीकोलिनर्जिक दवा है जो एब्डोमिनल एरिया में जो पेन होता है उसको ठीक करने का कार्य करता है, और जो डाइक्लोफिनेक है ये N S A I D class की दवा है जिसके बारे में वीडियो की शुरुआत में हमने जाना ही था। यह इंजेक्शन भी kidney stone का जो पेन होता है, पथरी का जो दर्द होता है, उसको ठीक करने के लिए काफ़ी अच्छी तरह से दिया जाता है। अब यहाँ पर सवाल आता है कि यदि कोई व्यक्ति है जिसको पथरी का दर्द हो रहा हो तो उसे सबसे पहले कौन सा इंजेक्शन दिया जाना चाहिए या इनमें से कोई भी इंजेक्शन दिया जा सकता है, तो इसको हम जान लेते हैं। जब भी हॉस्पिटल में मरीज आता है जिसको पथरी का दर्द है तो उसे सामान्यतः सबसे पहले जो इंजेक्शन दिया जाता है वह इंजेक्शन होता है डाइक्लोफिनेक इंजेक्शन।
इस इंजेक्शन को देने से व्यक्ति का पेट दर्द, जो पथरी का दर्द है वो ठीक हो जाता है, लेकिन यदि दर्द ठीक नहीं हो तो उसे ट्रामाडोल इंजेक्शन दिया जाता है। और इसके अलावा भी जो ड्रोटावरिन, बुस्कोपान तथा सुपर स्पास इंजेक्शन, इनमें से कोई भी एक इंजेक्शन डॉक्टर अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग दे सकते हैं, क्योंकि जो पेट दर्द का इंजेक्शन डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर देते हैं, लेकिन सामान्यतः जो इंजेक्शन दिया जाता है उसमें पहले डाइक्लोफिनेक या कोई ट्रामाडोल अगर बहुत ज़्यादा तेज दर्द है वो दिया जाएगा और बाकी इनमें से कोई भी इंजेक्शन दिया जा सकता है। सामान्यतः एक इंजेक्शन देने पर अच्छा असर मिल जाता है और पथरी का जो दर्द है वह ठीक हो जाता है। अब यहाँ वीडियो में हम एक बोनस जानकारी जान लेते हैं। जब kidney stone के दर्द को ठीक करने के लिए इंजेक्शन दे दिए जाते हैं, एक बार दर्द ठीक हो जाता है, तो उसके बाद में कौन-कौन सी टेबलेट दी जाती है जिससे कि वापस kidney stone का जो दर्द है वो नहीं हो। तो उस समय जो टेबलेट दी जाती है उसको हम ब्रांड नेम से जान लेते हैं। पहली टेबलेट है मेफ्टाल स्पास टेबलेट, दूसरी टेबलेट ड्रोट एम टेबलेट तथा तीसरी टेबलेट है सुपर स्पास टेबलेट। यह टेबलेट सामान्यतः इंजेक्शन की फॉलोअप थेरेपी में दी जाती है और इन सभी इंजेक्शन का तथा टेबलेट का प्रयोग सिर्फ पथरी के दर्द को ठीक करने के लिए ही प्रयोग लिया जाता है। ऐसा नहीं कि आप ये सोच लें इनको देने से पथरी बाहर निकल जाएगी, तो ऐसा नहीं है। इनको सिर्फ दर्द ठीक करने के लिए दिया जाता है और यदि kidney stone को बाहर निकालना है तो उसको प्रॉपरली अलग ट्रीटमेंट दिया जाता है जो मरीज की नीड के अकॉर्डिंग डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। उसमें एक सामान्य सिरप है जिसका प्रयोग ज़्यादातर डॉक्टर करते हैं, वो है असमरी सिरप। इस असमरी सिरप का प्रयोग kidney stone को बाहर निकालने के लिए किया जाता है और यदि इसकी आप पूरी डिटेल जानना चाहते हैं तो असमरी सिरप की पूरी डिटेल ऊपर आई कार्ड पर क्लिक करके आप जान सकते हैं। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी मैंने बताई है कि पथरी के दर्द में कौन-कौन से इंजेक्शन प्रयोग लिए जाते हैं। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा, क्या ऐसे ही वीडियो आप और देखना चाहते हैं तो किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से कमेंट करें। साथ ही यह वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को जरूर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए बटन को दबाकर जोर से सब्सक्राइब कर दें और जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो मुफ्त में देख सकें। आप तो अपने दोस्त मोहित दाधीच के साथ देख रहे थे अपने YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine uses.